और चलिए पांच के पंच की शुरुआत सबसे पहले इमोशनल कार्ड के जरिए करते हैं। इमोशनल कार्ड जो कि इस वक्त मध्य प्रदेश कांग्रेस के कई नेता खेलते हुए नजर आ रहे हैं। चुनाव से पहले MP में कांग्रेस का इमोशनल कार्ड चल रहा है। दमोह में मंच पर Jitu Patwari के सामने दमोह सीट से कांग्रेस उम्मीदवार तरवर सिंह लोधी फूट फूट कर रो पड़े। इसके पहले आपको याद होगा नकुलनाथ की धर्मपत्नी प्रियानाथ ने भी लोगों के बीच पहुंचकर एक भावुक अपील की थी, एक भावनात्मक अपील की थी। छिंदवाड़ा में लोगों से कहा था उन्होंने कि जिन्हें अपना माना उन्होंने ही धोखा दे दिया। 44 साल का रिश्ता 44 दिनों में ही खत्म नहीं हो सकता, ये बात आम जन से प्रियानाथ ने कही थी। पांढुर्ना में आपको याद होगा कमलनाथ ने भी एक इमोशनल कार्ड खेलने की कोशिश की थी और ये कहा था कि अंतिम सांस तक आपकी सेवा करूंगा। और इस वक्त जो स्क्रीन पर तस्वीरें आप देख रहे हैं ये कांग्रेस प्रत्याशी तरवर सिंह लोधी की है। दरअसल जीतू पटवारी ने उस वक्त ये जिक्र किया था कि देखिए कई नेता छोड़कर चले गए लेकिन तरवर सिंह अभी तक साथ है, और ये बात सुनकर वो वहीं पर फूट फूट कर रो पड़े।
हमारा काम तो नहीं रुका। कोई भी सरकार होए, मैं जानता हूं कैसे काम करवाना है। ये कहेंगे हमारी सरकार है, हम करवाएंगे। अरे भाई, तुम लोग ने किया क्या? अंत में एक ही बात कहना चाहता हूं, मैं आखिरी सांस तक अपना जीवन आप सबको समर्पित करता हूं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।
दुख जरूर हुआ है, बहुत दुख हुआ है। जब मैं पिताजी कमलनाथ जी को देखती हूँ तो दुख होता है कि जिन्हें हमने अपना समझा, जिन्हें हमने हमेशा अपने परिवार की तरह प्यार दिया, कमलनाथ जी ने आशीर्वाद दिया, जब उनकी अग्नि परीक्षा का समय आया तो उन्होंने धोखा दिया। तो दुख जरूर होता है क्योंकि दिल से हमने उन्हें माना था। डर कतई नहीं है क्योंकि हमारी असली ताकत, हमारी असली बल और शक्ति तो यहाँ उपस्थित है।
तो देखा आपने इस वक्त कांग्रेस के अलग अलग नेता किस तरह से अलग अलग मुद्दों को लेकर भावनात्मक अपील करते दिखाई दे रहे हैं। बंसल न्यूज के भी दरअसल कुछ सवाल हैं, बता दें आपको, और ये सवाल सबसे महत्वपूर्ण कि टूटती कांग्रेस अब इमोशनल कार्ड का फायदा क्या उठा रही है। जनता के बीच कांग्रेस का इमोशनल कार्ड कितना चल पाएगा और मंच पर प्रत्याशियों के रोने का जनता पर क्या इफेक्ट पड़ता है? क्या जनता इस तरह के इमोशनल कार्ड को एक्सेप्ट करती है? क्या ये मतदाताओं की कमजोरी होती है? क्या ये कहें कि कांग्रेस के नेता मतदाताओं की नब्ज को पकड़ने का प्रयास कर रहे हैं? ये तमाम तरह के सवाल हैं जिनका जवाब ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी है। और हमारे साथ इस वक्त news head Sharad Dwivedi ji phone line पर जुड़ गए हैं। शरद जी, जिस तरह से हमने तस्वीरें अपने दर्शकों को दिखाई कांग्रेस के नेताओं की, अलग अलग जगह पर अलग अलग तरह से एक भावनात्मक अपील करने की कोशिश मतदाताओं से की जा रही है, क्या मुद्दों की कमी हो गई है जो इस तरह से भावनात्मक नाव में बैठकर चुनाव की वैतरणी को पार लगाने की कोशिश कांग्रेस के नेता कर रहे हैं, और कितना असर सर इसका आप देख पा रहे होगा?
देखिए, चुनाव में इमोशंस हमेशा बहुत काम की चीज होते हैं, इसीलिए चाहे बहुत ताकतवर पार्टी हो या ताकतवर पार्टी के साथ साथ बहुत ताकतवर नेता हो या एक ऐसी पार्टी हो जो संघर्ष कर रही हो और उसका नेता भी अपनी स्वीकार्यता को लेकर संघर्ष कर रहा हो, वहां दोनों जगह दोनों ही पार्टियां, दोनों ही पार्टियों के नेता इमोशनल कार्ड खेलने से पीछे नहीं हटते हैं, क्योंकि उन्हें मालूम है लोगों को ये चीज बहुत रास आती है। आपने देखा होगा कि हमेशा चुनाव में इस तरह की बातें उठती हैं, फला नेता रो दिए, खुशी के आंसू थे, दुख के आंसू थे, या अपने क्षेत्र से अपने जुड़ाव का जिक्र करते हुए वो भावुक हो गए, या कोई ऐसा मुद्दा कि विपक्ष ने उनको भावुक कर दिया, ऐसा हल्का आरोप लगाया कि वो बहुत, कि देखिए मुझ पर किस तरह के आरोप लग रहे हैं। कांग्रेस के पास संसाधनों की चुनौती है, कांग्रेस के पास प्रत्याशियों की चुनौती है, और कांग्रेस के पास टूटती हुई कांग्रेस के सामने मतदाताओं के समक्ष पूरी ताकत से खड़ी होने की चुनौती है।
जी
और यही वजह है कि कांग्रेस को यह भी लगता है कई बार उसके नेताओं को कि मतदाताओं के मन को छूने में अगर वो कामयाब रही तो शायद चुनाव की इस कठिन चुनौती के बीच में वो बेहतर प्रदर्शन कर सकती है। इसीलिए तरवर सिंह लोधी जो कैंडिडेट हैं दमोह लोकसभा सीट से, वो फूट फूट कर रोते हैं, या प्रियानाथ छिंदवाड़ा में एक अलग ही रूप में सामने आती हैं, भावुक बातें करती हैं, कमलनाथ जी भावुक बातें करते हैं। तो ऐसा लग रहा है कि मध्य प्रदेश में कांग्रेस इस इमोशनल कार्ड का सहारा लेती हुई दिख रही है, कम से कम दमोह और छिंदवाड़ा की अगर हम बात करें।
बिल्कुल, लेकिन इसका फायदा कितना होगा ये तो हमें 4 जून को शरद जी पता चलेगा। फिलहाल शुक्रिया आपका। और पब्लिक है, सब जानती है, लेकिन नेताओं के इस इमोशनल कार्ड का असर कितना होता है ये आने वाले वक्त में पता चलेगा। आगे बढ़ते हैं, इंदौर से खबर।